कहानी स्टार्ट करने से पहले गाइस मेरी थोड़ी सी गला ख़राब हो गया है तो आवाज़ अच्छे से नहीं आएगा तो माफ़ कीजिएगा। अब कहानी स्टार्ट करते हैं। अपना जो जाओ रहता है वो सबसे पूछ लेता है कि उसे नाइट में कोई आवाज़ आई थी क्या, पर सब कह रहे होते हैं कि आवाज़ तो नहीं आई। Zhou Zishu फिर अपने काओवेनिंग से पूछता है। Zhou Zishu काओवेनिंग से बोलता है तुम्हें कोई नाइट में आवाज़ आई थी क्या? काओवेनिंग बोलता है कैसी आवाज़? जाओ बोलता है कि मुझे बचाओ, धराओ, कुछ ऐसे टाइप की। काओवेनिंग बोलता है नहीं, मैं तो नाइट को बहुत लेट तक जगा था पर मुझे तो कोई आवाज़ नहीं आई। जाओ बोलता है ठीक है। जाओ की नज़र फिर काओवेनिंग के हाथ में बंधी हुई एक धागे पे पड़ती है जो ग्रीन कलर का धागा था और वो हाथ में काओवेनिंग के पहले नहीं था, इसलिए जाओ काओवेनिंग से पूछ लेता है ये तुम्हारे हाथ में कब आया, पहले तो नहीं देखा। काओवेनिंग बोलता है ये ये तो मुझे गुजर ने बांधा है कल ही। जाओ बोलता है ठीक है। फिर जाओ वहाँ से चला जाता है। जाओ कल की बात ही सोच रहा होता है कि अचानक से वो इतनी सारी आवाज़ें आ कहाँ से रही थी। जाओ मन में ही बोल रहा होता है कहीं उन कांटों के पीछे इंसानों को तो नहीं छुपाया गया था ना, वो इंसान जो वशीकरण में नहीं फंस पाए हों इसलिए उनको वहाँ पे रख दिया हो, या फिर वो इंसान जो इस भूत घाटी का विरोध करते हों उनको तो वहाँ पे कैद नहीं किया होगा ना। जाओ यही सोच रहा होता है तभी जाओ अपने वैन से टकरा जाता है और वैन और जाओ दोनों साथ में नीचे गिर जाते हैं। वैन बोलता है तुम्हें दिखाई नहीं देता क्या? वैन को पहले पता नहीं था वो Zhou Zishu है, पर वैन को जैसे ही पता चलता है वो Zhou Zishu है, वैसे ही वैन वहाँ से उठ जाता है और जाओ वो अपना हाथ देता है और कहता है तुम ठीक तो हो ना। जाओ वैन का हाथ नहीं लेता है और खुद ही उठ जाता है और कहता है मैं ठीक हूँ और वहाँ से जाने लगता है। वैन बोलता है हाँ मेरा आजू भी ना बड़ा अजीब है। फिर वैन भी वहाँ से चला जाता है। जाओ अभी भी वो सभी बातें सोच रहा होता है। जाओ फिर कहता है मन में ही मुझे बाहर घूमना चाहिए, मुझे इन लोगों के बारे में जानना चाहिए, शायद मुझे पता चल जाए कि इन्हें वशीकरण से कैसे निकाला जाए, पर मैं जाऊँ कैसे, मैं भेष बदल के जाऊँ? फिर जाओ खुद से ही बोलता है नहीं नहीं, ये गांव बहुत छोटा है, यहाँ पे एक दूसरे को सब जानते होंगे मेरे हिसाब से, क्योंकि छोटे गांव में कोई ऐसा नहीं होता जो एक दूसरे को नहीं जानता। जाओ बोलता है कि अगर मैंने किसी को बता के जाने का सोचा तब कोई ना कोई मेरे पे नज़र ज़रूर रखेगा और बिन बताए मैं जा नहीं सकता। चलो ठीक है, एक बार मैं गुजन के साथ ही बाहर जाके आता हूँ, फिर बाद में देखते हैं जो होता है। जाओ गुजन के पास जाता है और उससे बाहर चलने का बोलता है। गुजन हाँ बोल देती है और कहती है आप गेट के बाहर मेरा इंतज़ार कीजिए, मैं आती हूँ। जाओ सु हाँ बोल देता है और गेट के बाहर खड़ा हो जाता है। जाओ काफ़ी देर तक इंतज़ार करता है पर गुजन नहीं आती। फिर अचानक से वहाँ पे कोई आता है जो कहता है चले आजू। जाओ देखता है तो वो रहता है अपना wen kexing। जाओ बोलता है तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? वैन बोलता है तुम्हें गांव घूमना था ना, और मेरे गांव को मेरे से अच्छा कौन घुमा सकता है, तुमने भी तो मुझे गांव अपना गांव घुमाया था, तो मैं भी अपना गांव तुम्हें घुमा देता हूँ। जाओ बोलता है तुम्हें घुमाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं गुजन से बोल चुका हूँ, वो आती ही होगी। वैन बोलता है वो नहीं आएगी क्योंकि मैंने उसे मना कर दिया है।
जाओ बोलता है क्या? वैन बोलता है हाँ मैंने उसे मना कर दिया, मैंने कह दिया कि मैं अपने आजू को घुमा दूंगा, तुम यहीं पे रहो, तो वो मान गई। जाओ गुस्से में अपना मुट्ठी बंद कर लेता है और कहता है इस कुजियन को तो मैं छोड़ूंगा नहीं। अपना वैन बोलता है तो चले आजू। जाओ बोलता है नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, मैं कल घूम लूँगा। और ये कहते ही जाओ महल के अंदर वापस जाने लगता है। तभी वैन जाओ को पकड़ लेता है और ज़बरदस्ती उसे गांव की तरफ ले जाने लगता है। अब अपना जाओ भी कुछ नहीं कर पाता, इसलिए वो सोचता है कि ठीक है चल ही लेते हैं। फिर वो दोनों गांव की तरफ जाते हैं। अपना भूत घाटी बहुत ही छोटा था पर बहुत ही प्यारा था। वैन बहुत ही अच्छे से अपना पूरा गांव दिखाता है और जाओ भी बड़े प्यार से देख रहा होता है। हर किसी के हाथों में देखता है तो उनके हाथों में भी वो ग्रीन धागा था जो सबके हाथों में था। जाओ बोलता है ये ग्रीन धागा किसके लिए है, ये सबके हाथों में क्यों है? गुर्जन के भी हाथों में मैंने देखा था ये था, क्या ये वैन के हाथों में भी होगा क्या? जाओ फिर वैन के हाथों में देखने लग जाता है, पर वैन ने थोड़ा बड़ी आस्तीन वाली ड्रेस पहनी थी इसलिए उसका हाथ ढंग से दिख नहीं रहा होता है। जाओ फिर याद करने लग जाता है कि उसने वैन के हाथों में देखा था कि नहीं, पर जाओ को याद ही नहीं आ रहा होता है, इसलिए वैन बार बार जाओ के हाथों में ही देख रहा होता है। वैन भी ये नोटिस कर लेता है कि जाओ वैन के हाथों में ही देखा जा रहा होता है, इसलिए वैन जाओ से बोलता है क्या हुआ आजू, तुम मेरा हाथ पकड़ के चलना चाहते हो क्या? मेरे हाथ को इतने प्यार से क्यों देख रहे हो तुम? जाओ फिर अपनी नज़रें हटाता है और कहता है तो तुम्हारा हाथ कौन पकड़ेगा, मैं तो बिल्कुल नहीं पकड़ना चाहता, वो तो मैं ऐसे ही देख रहा था, तुम्हारे ड्रेस की डिज़ाइन काफ़ी अच्छी है इसलिए। वैन मुस्कुराता है और कहता है सिर्फ हाथों की डिज़ाइन ही अच्छी लगी क्या, जो कपड़े पे डिज़ाइन है वो अच्छी नहीं लगी? जाओ बोलता है नहीं पूरी ड्रेस अच्छी है तुम्हारी। वैन बोलता है तुम मेरी पूरी ड्रेस तो देख नहीं रहे थे, तुम तो कब से मेरे हाथ ही देख रहे थे। जाओ बात टालने के लिए कहता है मुझे भूख लगी है, यहाँ पे कोई भोजनालय नहीं है क्या? वैन वही अपनी प्यार से स्माइल कर रहा होता है और कहता है है ना, चलो मैं तुम्हें ले जाता हूँ। और ये कहते ही जाओ का हाथ पकड़ लेता है और ले जाने लगता है। जाओ बोलता है हाथ छोड़ो मेरा। वैन बोलता है हम्म, हम पार्टनर हैं, हम ऐसे चल सकते हैं, शर्माने की कोई बात नहीं है। जाओ बोलता है मैं शर्मा नहीं रहा हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता, मैंने कितनी बार कहा है तुम मुझे छुआ मत करो। और ये कहते ही वैन का हाथ झटक लेता है। वैन कहता है हम्म, कोई बात नहीं, चलो चलते हैं। और ये कहते ही वैन वहाँ से जाने लगता है और जाओ उसके पीछे पीछे चलने लगता है। अब वैन और जाओ भोजनालय पहुँच गए होते हैं, मतलब होटल पहुँच गए होते हैं, रेस्टोरेंट, और वो वहाँ पे बैठ जाते हैं। तभी वहाँ का एक सेवक आता है जो वैन को देख के बहुत खुश होता है। वो कहता है आप यहाँ पे आपको क्या चाहिए बोलिए, मैं अभी लाता हूँ। वैन मुस्कुराता और कहता है जैसे आप जानते हैं हमारी नई नई शादी हुई है और हमारे पार्टनर को कुछ अच्छा खाने का मन हो रहा है, तो आप यहाँ की सबसे अच्छी डिश ला दीजिए। वो सेवक कहता है हाँ क्यों नहीं क्यों नहीं, और ये कहते हैं वहाँ से चला जाता है। जाओ वो सेवक के भी हाथों में देख रहा होता है और उसके हाथों में भी वो ग्रीन धागा होता है। जाओ बोलता है एक सेवक के भी हाथ में ग्रीन धागा, ये ग्रीन धागा का चक्कर क्या है? वैन फिर जाओ से कहता है, आजू तुम्हें उस सेवक की भी हाथों का डिज़ाइन अच्छा लगा क्या? जाओ बोलता है हाँ क्या मतलब? वैन बोलता है, आप उनके भी हाथों को उतने ही प्यार से देख रहे थे जितने मेरे हाथों को देख रहे थे, तो क्या आपको उनके भी हाथों का डिज़ाइन अच्छा लगा? पर उनके कपड़ों में तो कोई डिज़ाइन ही नहीं है, वो तो एकदम सिंपल सा कपड़ा है, तो आप उनके हाथों पे इतने ध्यान से क्यों देख रहे थे? जाओ फिर बात बनाता है और कहता है, ओ उसकी हाथ काफ़ी अच्छी लगी, मतलब वो काम करता है फिर भी उसकी हाथ काफ़ी नरम लग रही थी मुझे, इसलिए मैं देख रहा था, और कोई बात नहीं है। वैन बोलता है हाथ नरम लगी। फिर वैन अपने हाथों को देखने लग जाता है और फिर जाओ के हाथों पे हाथ फेरने लग जाता है और कहता है मेरे हाथ नरम नहीं है क्या? ये देखो कितने अच्छे तो हैं मेरे हाथ भी। अब जाओ थोड़ी देर एकदम सीधा हो जाता है और वैन अभी तक उसके हाथों पे अपना हाथ फेर ही रहा होता है। फिर वैन जाओ से कहता है शायद मेरा हाथ सच्ची में कोमल है। जाओ बोलता है ऐसा क्यों? वैन कहता है क्योंकि अभी तक तुमने मेरा हाथ अपने हाथों से हटाया नहीं ना। फिर जाओ वैन का हाथ अपने हाथों से हटाता है और कहता है मैंने कितनी बार कहा है मुझे छुआ मत करो, ऐसी हरकतें मत किया करो, मुझे गुस्सा आता है। वैन कहता है ठीक है। फिर तभी वहाँ पे खाना आ जाता है और वो खाना खाने लग जाते हैं। जाओ मन में ही सोच रहा होता है आखिरकार मैंने वैन का हाथ अपने हाथों से हटाया क्यों नहीं। फिर जाओ कहता है हम्म ये खाना काफ़ी मस्त है। जाओ वैन से कहता है ये खाना कितना अच्छा है, पर क्या मतलब है तुम्हारे गांव में तो बहुत कम ही लोग हैं ना, कोई बाहर से तो खाना खाने आता नहीं होगा। जाओ फिर वैन से कहता है तुम लोग एक काम क्यों नहीं करते, तुम बाहर के लोगों को भी अंदर आने क्यों नहीं देते, भूत घाटी घूमने क्यों नहीं देते? सही रहेगा, तुम्हारे यहाँ पे भी पैसे आ जाएंगे अच्छे खासे, बाहर के लोग जब आएंगे तब। वैन एकदम शांत ही रहता है और कहता है मैं बाहर के लोगों के जान पे खतरा नहीं डाल सकता। जाओ कुछ नहीं कहता और मन में ही कहता है बाहर के लोगों पे खतरा डाल नहीं सकता या फिर खुद पे। तुम जानते हो कि अगर बाहर के लोग आ गए तो तुम्हें मार डालेंगे, इसलिए तुम चूहे की तरह एक बिल में छुपे रहते हो। फिर वो लोग खाना खा लिए होते हैं और वैन ने जाओ को गांव घुमा भी दिया होता है। जितने भी बूढ़े बुजुर्ग थे ना वो वैन और जाओ को आशीर्वाद दे रहे होते हैं और बहुत तारीफ़ कर रहे होते हैं एक दूसरे की, मतलब बोल रहे होते हैं कि तुम दोनों की जोड़ी साथ में काफ़ी अच्छी लगती है। वही लड़कियां जाओ से जल रही होती है क्योंकि उसने wen kexing से शादी की होती है और wen kexing वहाँ का सबसे लड़का होता है। वो लड़कियां पीठ पीछे बातें कर रही होती है कि पता नहीं मास्टर वैन ने इसमें क्या देखा जो इससे शादी कर ली, ये तो बिल्कुल खूबसूरत नहीं है। और Zhou Zishu को उतना ही गुस्सा आ रहा होता है और Zhou Zishu मन में कह रहा होता है हाँ तुम्हारा राजा तो बहुत ही खूबसूरत है ना, वैसे मैंने नहीं बोला था मेरे से शादी करने को, वही जिद पे अड़ा था। फिर वो लोग महल वापस पहुंच जाते हैं। जाओसू अपने कमरे में अकेला रहता है और गुस्से में एक तकिया उठाता है और फेंक देता है और कहता है उन लड़कियों की तकलीफ क्या है, खूबसूरत खूबसूरत खूबसूरत, wen kexing खूबसूरत, उतना कहाँ खूबसूरत है, मैं कहाँ का कम हूँ, और मैंने शादी क्यों की, मैंने थोड़ा ना बोला था वैन से शादी करने को, वही जिद पे अड़ा था, फिर वो मुझे क्यों ताने देती रहती है, पीठ पीछे बातें करने वाले लोग मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। और एक और तकिया उठाता है और फिर से फेंक देता है। जाओसू फिर अपने बिस्तर पे बैठ जाता है और कहता है, बाहर जाके मुझे कुछ मिला तो नहीं, पर दिमाग ज़रूर ख़राब हो गया उन लड़कियों की बातों से। जाओ फिर अपने आप को ये कहता है, नहीं नहीं जाओ, तू इतना गुस्सा नहीं हो सकता, तुझे शांत रहना है और तेरा पहला मकसद ये है कि तुझे देखना है कि वैन के हाथों में भी वो ग्रीन धागा है कि नहीं। अगर वो ग्रीन धागा है तो उसका मतलब क्या है, गांव के सारे लोग वो क्यों पहने बैठे हैं, ये मुझे जानना है। Zhou Zishu, तू कुछ मकसद से आया है यहाँ पे, वो तुझे मकसद पूरा करना है, इन फालतू लोगों की बातों में नहीं आना है। फिर जाओ अपने आप को शांत करवाता है और वैन के पीछे चला जाता है, मतलब वैन को महल के अंदर ढूंढने चला जाता है कि वैन कहाँ पे है। फिर एक दासी बोलती है, महारानी महाराजा तो जहाँ पे युद्ध कला सिखाया जाता है वहाँ पे है। जाओ बोलता है हम्म ठीक है। फिर जाओ कहता है, वैसे मैं महारानी नहीं हूँ, ठीक है, मैं एक लड़का हूँ और तुम मुझे जाओ कह सकती हो, मुझे महारानी आज के बाद कभी मत कहना। ना अपने घुटनों पे बैठ जाती है और कहती है, मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं आज से आपको कभी महारानी नहीं बोलूँगी, मुझे माफ़ कीजिएगा। जाओ बोलता है, अरे तुम बैठ क्यों गई, मैंने तुम्हें घुटनों पे बैठने को थोड़ा ना कहा था, मैं तो बस इतना बोल रहा था मुझे महारानी मत बोलना, ठीक है। वो दासी फिर कहती है हम्म, ठीक है। फिर जाओ वहाँ से चला जाता है और कहता है, कितनी अजीब लड़की थी, मैं तो इतना गुस्से में भी नहीं बोला था, पर वो तो अपने घुटनों पे ही आ गई। फिर जाओ ट्रेनिंग एरिया में पहुंचता है। और आप मुझे बता सकते हैं क्या कि ट्रेनिंग एरिया को हिंदी में क्या कहते हैं, मतलब युद्ध प्रयास वाली जगह तो नहीं कहते होंगे, तो मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि ट्रेनिंग एरिया को कहते क्या है हिंदी में। जाओ देखता है कि वैन सबको युद्ध कला सिखा रहा होता है, मतलब वहाँ पे जितने भी नए लोग होते हैं ना उनको युद्ध कला सिखा रहा होता है। वैन बोल रहा होता है कि तलवार को ऐसे पकड़ो जैसी आपकी महबूबा हो, छोड़ना ही नहीं है, ठीक है। और ये सुन के जाओ को गुस्सा आने लगता है और वो कहता है, ये सारे लोग अभी बच्चे हैं, इनकी एज पंद्रह हो गई और ये इन सबको ऐसी ऐसी बातें सिखा रहा है कि ये क्या तलवार चलाना सिखाएगा। और ये बातें सुन के सारे स्टूडेंट्स जो होते हैं ना, जो वैन से सीख रहे होते हैं, वो हंस भी रहे होते हैं। जाओ फिर उन लोगों को कहता है, देखो कैसे दांत फाड़ फाड़ के हंस रहे हैं, इनको कुछ समझ ही नहीं है, मैं जब इनके उम्र का था तब मैं ऐसी तो हरकतें बिल्कुल नहीं करता था, मेरे गुरुजी तो काफ़ी अच्छे थे, मुझे काफ़ी ढंग से सिखाए थे। फिर वैन उन सबको थोड़े बहुत तलवार के मूव दिखाता है और वो सारे लोग बहुत ही इम्प्रेस रहते हैं और कहते हैं, वाह आप कितना अच्छा तलवार चलाते हैं। और ना वहाँ पे अपने वो जो बच्चे थी ना वो दूर खड़े होके वो सब देख रही होती है। जाओ मन में कहता है, हम्म यही अच्छा मौका है वैन के हाथों में वो धागा देखने का। अगर वैन के वो हाथों में धागा हुआ तो ये बहुत कॉमन बात है, सबके हाथों में होता है, पर अगर वैन के वो हाथों में धागा नहीं हुआ मतलब सब लोग वशीकरण इसी चीज़ से हो रहे हैं, और अगर मैं वो धागा तोड़ दूँ तो शायद वो वशीकरण से निकल जाए, तो मतलब मेरा काओ वेनिंग भी इन लोगों की जाल में फंस रहा होगा।
मुझे उसके हाथ से भी वो धागा निकालना पड़ेगा। वैन उनको ये सब सिखा ही रहा होता है, तभी वहाँ पे जाओ अपना तलवार लेके आ जाता है और वैन पे अटैक कर लेता है, पर वैन उस तलवार को रोक लेता है और उन दोनों के बीच में थोड़ी सी छोटी सी तलवारबाजी हो ही जाती है। उन दोनों को तलवार चलाता हुआ देख के जो बच्चे अभी सीख रहे होते हैं न्यू तलवार चलाना, वो बहुत ही इम्प्रेस रहते हैं। वो कहते हैं ये देखो ना, ये दोनों तलवार कितना अच्छा चला रहे हैं। सब कह रहे होते हैं कि हाँ, राजा जी की पत्नी भी बहुत ही अच्छा तलवार चलाती है। अब वो दोनों ना तलवार चलाते चलाते आपस में बात भी कर रहे होते हैं। वैन जाओ से कहता है, आजू तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? जाओ बोलता है, इनको सिखाना आया हूँ कि तलवार कैसे चलाते हैं और कैसे नहीं चलाते हैं।
वैन
मुस्कुराता और कहता है, अच्छा। जाओ कहता है, हाँ वो मुझे देख के सीखेंगे कि तलवार कैसे चलाते हैं और तुम्हें देख के सीखेंगे कि तलवार कैसे नहीं चलाते हैं। वैन कहता है, ठीक है तो देख ही लेते हैं। फिर वैन भी अपना फॉर्म में आ जाता है और बहुत अच्छा तलवार चलाने लग जाता है। अब जाओ तो तलवार चला रहा होता है, पर उसकी खास कर नज़रें वैन के कलाई पे थी, इस वजह से वो तलवार उतने अच्छे से नहीं चला पाता है। जाओ मन में ही कहता है, तलवार चलाते समय इतने बड़े आस्तीन वाले ड्रेस कौन पहनता है। जाओ फिर कहता है, बहुत हो गई बच्चों की तलवारबाजी, अब बड़ों वाले तलवारबाजी करनी पड़ेगी। और जाओ एक बहुत ही अच्छा अटैक वैन पे करता है, जिस वजह से वैन की हाथ की कलाई का जो आधा कपड़ा होता है ना, वो फट जाता है, जिस वजह से उसका हाथ दिखने लग जाता है और जाओ को फाइनली दिख जाता है कि वैन ने भी वो ग्रीन धागा पहन रखा है। जाओ मन में ही कहता है, इसने भी ग्रीन धागा पहन रखा है, मतलब वशीकरण का इससे कुछ लेना देना नहीं है। हम्म, ठीक है। वैन जाओ से कहता है, आजू तुमने तो मेरा कपड़ा ही फाड़ दिया, तुम्हें सुबह से मेरा कपड़ा इतना अच्छा लग रहा था ना, तुम इसी वजह से मेरे कपड़े पे देख रहे थे ताकि तुम फाड़ सको। जाओ बोलता है, ऐसी कोई बात नहीं है, वैसे
मैं चलता हूँ अब। और ये कहते ही जाओ जाने लगता है।
वैन कहता है, आशु तुम तो उनको तलवार चलाना सिखाने वाले थे ना, तुम तो मेरे से यही कह रहे थे ना। जाओ फिर रुक जाता है और सबसे कहता है, हम्म, तुमने तो देख ही लिया होगा कि तलवार कैसे चलाना चाहिए और कैसे नहीं। सुन लो बच्चों, मेरे तरह तलवार चलाना, अपने राजा की तरह नहीं, नहीं तो हर युद्ध में हार जाओगे। और ये कहते ही वहाँ से चला जाता है और वैन मुस्कुराता ही रहता है। और सारे बच्चे कह रहे होते हैं, ओ महाराजा की पत्नी कितनी औसम है,
कितनी अच्छी तलवार चलाती है वो।
एक दूसरा लड़का उससे कहता है, तुम भूल रहे हो कि वो भी एक लड़का है, तो तुम उसे पत्नी पत्नी क्यों कह रहे हो? वो लड़का कहता है, तो क्या कहूँ, मुझे समझ में ही नहीं आता। वो दूसरा लड़का कहता है, तुम उन्हें भी राजा कह सकते हो जैसे हम इन्हें कहते हैं। वो दूसरा लड़का कहता है, हम्म, ठीक है, तो हमारे आज से दो राजा है, एक वैन राजा एक जाओ राजा, है ना। वो दूसरा लड़का हाँ में सर हिलाता है और कहता है, हम्म, ये हुई ना अच्छी बात। अब अपने जाओ को दिखाया जाता है जो कमरे में बैठ गया होता है और वो सोच ही रहा होता है, ये ग्रीन धागा क्या है, क्यों है, ये सबने ग्रीन धागा क्यों पहन रखा है। तभी कमरे में वैन की माँ आती है और जाओ को कहती है, जाओ बेटा तुम ठीक तो हो ना, काफ़ी टेंशन में लग रहे हो। जाओ बोलता है, नहीं मैं ठीक हूँ। वैन की माँ फिर जाओ को बोलती है अपना हाथ आगे करो। जाओ फिर जब अपना हाथ आगे करता है तो वैन की माँ जाओ को भी वो ग्रीन धागा पहना देती है जो सबके हाथों में होता है। जाओ फिर वैन की माँ से पूछता है, ये ग्रीन धागा किसके लिए है और ये सबके हाथों में क्यों है? वैन की माँ मुस्कुराती है और कहती है, ये एक तरीके का आशीर्वाद है सब पे, ठीक है, ये ग्रीन धागा जो जो पहनता है उन पे कभी मुसीबत नहीं आता, इसलिए ये ग्रीन धागा कभी मत खोलना। और ये कहते ही वैन की माँ जाओ के सर पे हाथ फेरती है और वहाँ से चली जाती है। वैन की माँ वैन के पास जाती है और कहती है, तुम्हें एक छोटा सा काम दिया था जाओ को हाथ में धागा बांधने के लिए, तुमने वो भी नहीं किया ना। वैन बोलता है, वो माँ, उसकी माँ बोलती है ना, ये काम ढंग से नहीं कर सकते, आज के बाद ध्यान रखना, जाओ वो धागा खोल दे तो हाथों हाथ उसे पहना देना और उसको जंगल के आसपास भी मत भटकने देना। तुम जानते हो अगर वो जंगल के आसपास भी भटका तो क्या होगा। वैन की माँ उस समय बहुत गुस्से में थी, इसलिए वैन कुछ कहता नहीं है। वैन अपना सर नीचे रखा रहता है और हाँ में सर हिला देता है। अब हमें नाइट का सीन दिखाया जाता है। जाओ उस टेबल को ही देखा जा रहा होता है जहाँ पे वैन बैठ के बुक पढ़ता है। वैन आज घर मतलब कमरे में आया ही नहीं होता है नाइट में। जाओ सोच रहा होता है ये वैन क्यों नहीं आया, कल भी नहीं आया था, वो नाइट में जाता कहाँ है आखिरकार। फिर जाओ अपने हाथों में बंधे हुए स्क्रीन धागे को देखता है और कहता है, वो आवाज़ें नहीं आ रही जो कल आ रही थी। अब जाओ यही सोचते सोचते सो जाता है। फिर जाओ की जब नींद खुलती है तो जाओ देखता है कि वैन उसके पास में ही बैठे बैठे सो गया है। जाओ मन में ही कहता है, वैन चाहता तो मेरे पास आके सो सकता था, पर वो सोया क्यों नहीं। फिर जाओ वहाँ से उठ जाता है और वहाँ से चला जाता है। जाओ जब बाहर जाता है तो देखता है काओ वेनिंग बाहर के लोगों से मतलब भूत घाटी के लोगों से बहुत अच्छे से हंस खेल के बात कर रहा होता है। जाओ मन में ही कहता है, काओ वेनिंग यहाँ के लोगों से बहुत अच्छे से बात करने लगा है, क्या ये भी तो वशीकरण में नहीं फंस रहा है ना? कुछ भी हो जाए मैं काओ वेनिंग को फंसने नहीं दूंगा। अब काफ़ी दिन बीत जाता है। Zhou Zishu यही ढूंढ रहा होता है कि वशीकरण से आखिरकार निकाले कैसे इन लोगों को, पर Zhou Zishu को कोई नहीं मिलता। अब एक नाइट जाओ अपने कमरे में लेटा हुआ था और वैन आज भी नाइट में घर में नहीं था। जाओ बोलता है, छः दिन हो गए हैं, छः दिन से मैं यहाँ पे हूँ, पर wen kexing कभी भी नाइट में नहीं रहता। आखिरकार वैन जाता कहाँ पे होगा। अब जाओ पानी पीने के लिए उठता है अपने बिस्तर से, तभी उसके हाथ से वो ग्रीन धागा खुल जाता है। धागा खुलते ही जाओ को वो आवाज़ आने लग जाती है धीरे धीरे करके, फिर अचानक से वो तेज़ हो जाती है। Zhou Zishu के कान फिर से दर्द होने लग जाते हैं। जाओ के कान से हल्का हल्का खून भी निकलने लगता है। Zhou Zishu उस धागे को पकड़ता है और अपने हाथ में जैसे तैसे करके बांध देता है। जाओसू जैसे ही उस धागे को बांधता है वैसे ही वो आवाज़ें आना बंद हो जाता है। जाओ के कान से खून निकल रहा होता है। जाओ बोलता है, ये, ये कैसे हुआ?
धागा खुलते ही इतनी तेज़ आवाज़ कहाँ से आने लगी और ये पहनते ही ये आवाज़ कैसे रुक गई? ये आवाज़ वही है जो उस दिन आ रही थी। फिर जाओ एकदम शांत हो जाता है और वो अपने हाथ का धागा वापस से खोलता है, तब उसको वो वापस से वो सब आवाज़ आने लग जाती है। जाओ उन आवाज़ों का पीछा करता है तो जाओ वापस उसी जंगल में आ जाता है। वो आवाज़ें और भी बढ़ जाती है। जाओ कहता है, ये आवाज़ें और भी बढ़ गई, पक्का इन जंगलों के पीछे ही कुछ है। Zhou Zishu आगे पहुंचता है, पर आगे कांटों वाला जंगल था, मतलब वहाँ पे सिर्फ कांटे कांटे ही बढ़े हुए थे। जाओसू अपना तलवार निकालता है और उन कांटों को मारने लग जाता है।
है।
जाओसू को वो काफ़ी सारे कांटे चुभ भी जाते हैं, पर जाओ रुकता नहीं है और अंदर जाता रहता है, जाता रहता है।
अब
अपना जाओ फाइनली अंदर पहुंच जाता है तो देखता है बहुत प्यारी झरना बह रही होती है, काफ़ी सारे फूल होते हैं, काफ़ी सुंदर जगह होती है वो, एकदम भूत घाटी जैसी, ऐसा लगता है कि भूत घाटी का आधा हिस्सा है वो। जाओ बोलता है कितनी सुंदर जगह है, और वो आवाज़ भी आना बंद हो जाता है। जाओ देखता है कि सामने झरने के पास एक बहुत सुंदर लड़की बैठी हुई है। उसके बाल काफ़ी बड़े थे और वो काफ़ी सुंदर लग रही थी। वो लड़की अपनी बाल संवार रही होती है और बना रही होती है। जाओ को वो धुन काफ़ी अच्छा लगता है। Zhou Zishu तो जैसे उस लड़की की खूबसूरती के मोह में बंध गया हो। Zhou Zishu को उस लड़की के सिवा कोई दिखाई ही नहीं दे रहा होता है। जाओसू धीरे धीरे उस लड़की के पास पहुंचता है और कहता है, तुम कौन हो? तुम यहाँ पे फंस गई हो क्या? अभी उस लड़की का चेहरा बाल का हुआ होता है हल्का सा, इसलिए उसका चेहरा ढंग से दिखाई नहीं दे रहा होता है। पर एक बात तो पूरे यकीन से कह सकते हैं कि वो लड़की काफ़ी खूबसूरत है। जाओसू उस लड़की के काफ़ी पास चला जाता है और कहता है, तुम कौन हो? तुम ठीक तो हो ना? जाओ फिर उस लड़की का फाइनली चेहरा देखता है तो वो सच्ची में बहुत खूबसूरत थी। उसकी आंखें झील जितनी गहरी थी, वो काफ़ी खूबसूरत थी। उसकी होंठ एकदम पिंक थे। जाओ बोलता है, ये कौन सी जगह है? तुम ठीक तो हो ना? वो लड़की हाँ में सर हिलाती है कि वो ठीक है।
है।
जाओ अपने मन में बोलता है, ये लड़की कितनी खूबसूरत है, इसका चेहरा कितना मासूम है, पता नहीं ये यहाँ पे क्या कर रही है।
जाओ
उस लड़की से कहता है, तुम हो क्या जो मुझे आवाज़ दे रही थी? जाओ फिर मन में ही कहता है, पर मैंने जो आवाज़ सुना था वो काफ़ी भारी था, वो किसी लड़की की आवाज़ नहीं और इसको देख के लगता नहीं है कि इसकी आवाज़ इतनी भारी होगी।
था।
वो लड़की कहती है, नहीं वो आवाज़ नहीं दे रही थी, पर वो कुछ कहती नहीं है, वो इशारों में ही कहती है कि उसने आवाज़ नहीं दिया।
जाओ कहता है।
अच्छा तो तुम्हारे साथ कोई और भी रहता है क्या? वो लड़की इशारों में ही हाँ कहती है। जाओ कहता है, ओह क्या तुम मुझे उनके पास ले जा सकती हो? वो लड़की हाँ में इशारा करती है और उठ जाती है और जाओ को हाथ देती है कि आगे चलने के लिए। जाओ उसका हाथ पकड़ भी लेता है। फिर वो दोनों थोड़े और अंदर जाने लगते हैं। वो एक प्यारे से जंगल से गुजरते हैं जहाँ पे बहुत सारे अलग अलग किस्म के फल थे। जाओ उन फलों को देख के कहता है, ऐसे फल तो मैंने आज तक नहीं देखे। वो लड़की फिर वहाँ पे रुक जाती है और एक फल तोड़ती है और जाओ को ना खाने के लिए देती है। वो लड़की इशारों में ही कहती है कि ये फल खाओ और वो बहुत ही क्यूट लग रही होती है उस समय। जाओ जिसू को थोड़ी सी शर्म सी आने लग जाती है और ना जाओ जिसू के दिल में उस लड़की के लिए थोड़ी सी फीलिंग आने लगती है। जाओ जिसू कहता है, ये लड़की कितनी प्यारी है, पर ये लड़की यहाँ पे कर क्या रही है? जाओ जिसू फिर उसके हाथों से वो फल ले लेता है। फिर जाओ जिसू उस लड़की के हाथ पे ध्यान देता है तो उसके हाथ में वो ग्रीन धागा नहीं था जो गांव के सारे लोग पहने हुए थे।
जाओ फिर मन में कहता है, शायद ऐसा भी तो हो सकता है जो लोग वशीकरण से वश में नहीं होते उनको इस जंगल में डाल दिया जाता है।
वो लड़की मुस्कुराती है और एक और फल तोड़ती है और खुद खाने लग जाती है। उस फल का ना छोटा सा टुकड़ा उस लड़की के होंठ पे लग जाता है तो जाओ उस फल के टुकड़े को हटाता है। वो लड़की भी शर्मा रही होती है और जाओ को भी थोड़ा शर्म आने लग जाता है और वो कहता है, ये टुकड़ा हटा रहा था बस मैं, तुम कुछ गलत मत सोचना। वो लड़की मुस्कुराते हुए ही हाँ में सर हिलाती है। जाओ बोलता है, मैं पागल हो गया हूँ, मैं ऐसे कैसी हरकतें कर रहा हूँ। पर ये लड़की कितनी सुंदर है, इसके होंठ कितने प्यारे हैं, इसके हाथ कितने कोमल हैं, इसके नाखून कितनी अच्छी, इसके दांत भी कितने अच्छे हैं, ये हंस रही है तो कितनी प्यारी लग रही है, इसकी आंखें कितनी गहरी है, मन कर रहा है डूब जाऊं। वो लड़की फिर आगे जाने लगती है और जाओ भी उसके पीछे पीछे जाने लगता है। जाओ ने वो फल अभी तक नहीं खाया होता है। और एक करने वाली थी जो जाओ नोटिस ही नहीं कर रहा था कि जहाँ पे अभी बहुत घाटी में नाइट हो रही होती है, वहाँ पे जहाँ पे जाओ अभी था वहाँ पे सुबह हो रही होती है। वहाँ पे तो बिल्कुल लाइट नहीं था, ऐसा लग रहा था कि अभी ही सुबह हुई है।
पर
जाओ ने उस लड़की की खूबसूरती के मोह में कुछ बात नोटिस ही नहीं कर रहा था, वो तो बस उस लड़की को ही देखा जा रहा था। वो लड़की चली जा रही थी और जाओ बिना कुछ कहे चला जा रहा था उसके पीछे और मन ही मन उसकी तारीफ कर रहा था। तभी का हल्का सा पाँव मुड़ता है और वो गिरने वाली रहती है, तभी जाओ उसे संभाल लेता है।
अभी तक हमने देखा था कि वो लड़की गिरने वाली थी और Zhou Zishu ने उसे संभाला होता है और वो लड़की अभी काफ़ी शर्मा रही होती है और अपना Zhou Zishu को भी थोड़ा बहुत शर्म आ रहा होता है क्योंकि Zhou Zishu को वो लड़की भाग गई होती है पहली नज़र में ही। अब जाओ ने उसको गिरने से बचाया होता है, इसलिए जाओ का एक हाथ उस लड़की के कमर पे होता है और एक हाथ उसके सर पे, और लड़की का भी एक हाथ जाओ के कंधे पे होता है। जाओ उस लड़की को उठाता है और कहता है, तुम ठीक तो हो ना? वो लड़की इशारों में ही कहती है कि वो ठीक है। अब वो लड़की जाओ को थोड़ा सा जंगल के अंदर ले गई होती है, मतलब जहाँ पे घने घने पेड़ हैं वहाँ पे ले गई होती है।
अब वो लड़की वहीं पे रुक जाती है और जाओ बोलता है, यहाँ पे क्या कर रहे हैं, तुम्हारे साथी कहाँ पे है? और वो लड़की कुछ नहीं कहती है और शर्मा रही होती है और धीरे धीरे जाओ के पास आ रही होती है। जाओ समझ नहीं पाता है कि वो लड़की पास क्यों आ रही है। तभी जाओ उस लड़की के चेहरे पे ध्यान देता है तो उसे पता चलता है कि वो लड़की जाओ को किस करना चाहती है। उस लड़की की आंखें बंद हो जाती है और उसकी सांसें थोड़ी बहुत तेज़ हो गई होती है और वो जाओ के थोड़ा करीब आती जा रही होती है। जाओ मन में ही बोलता है, क्या ऐसे किस करना सही होगा? वैसे ये भी तो मुझे कर रही है, मुझे भी ये पसंद है, शायद इसे ही मैं अच्छा लगता हूँ, तो किस करना कोई ख़राब नहीं होगा। फिर जाओ भी अपनी आंखें बंद कर लेता है और उस लड़की को किस करने ही वाला रहता है। तभी अचानक से जाओ को कोई पीछे ढकेलता है और वो अपना wen kexing रहता है। wen kexing उस लड़की को इतना तेज़ धक्का देता है कि वो आगे जाके गिरती है। वैन को देख के जाओ बोलता है, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो और तुम पागल हो क्या, एक लड़की को इतना तेज़ धक्का देते हैं, बेचारी कितना दूर जाके गिरी है। और वो थोड़ा ना उस लड़की के करीब जाने वाला रहता है, तभी वैन जाओ का हाथ पकड़ लेता है और अपने बहुत करीब खींच लेता है और कहता है, किस चाहते हो ना, मैं करूँ तुम्हें किस करूँ? और वैन जाओ के बहुत ही करीब जा रहा होता है, तभी जाओ को गुस्सा आ जाता है और वो वैन को एक तेज़ थप्पड़ मारता है और कहता है, दूर रहो मेरे से। वैन गुस्से में कहता है, वो लड़की किस कर रही थी तो चलता है, मैं तो तुम्हारा पति हूँ ना, तो क्यों नहीं चलता है? जाओ बोलता है, क्योंकि मैं तुम्हें पसंद नहीं करता हूँ, और अगर तुम उसकी तरह सुंदर होते ना तो मैं एक पल के लिए सोच भी देता, पर तुम तो एक नंबर के बदसूरत इंसान हो। उसकी आंखें कितनी प्यारी आंखें हैं उसकी, मन करता है कि उसकी आंखों में डूब जाऊं और तुम्हें देख के मन करता है कि तुम्हें कहीं डुबा दूं। अब अपना वैन बहुत ही तेज़ हंसने लग जाता है और अपने हाथ से अपने चेहरे को पकड़ लेता है। तब जाओ वैन के हाथों में ध्यान देता है कि वैन के हाथों में ना अभी खून निकल रहा होता है, ऐसा लग रहा होता है कि उससे किसी ने काटा हुआ है। अब वैन अपना हंसते हुए कहता है, <laughs> आजू तुम्हें उसकी आंखों में डूबने का मन कर रहा है ना, एक बार उसकी आंखों में जाके तो देखो, फिर सच्ची में डूबने का मन करेगा, जाके देखो तो सही। अब अपने जाओ को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है, इसलिए जाओ उस लड़की के पास जाता है और वो लड़की इस बार जब पलटती है तो उसका चेहरा वैसे नहीं रहता जैसे पहले था, उसका चेहरा एकदम मॉन्स्टर जैसा हो जाता है। जिस आंखों की वो तारीफ़ कर रहा होता है ना, उस आंखों में कुछ नहीं दिखता, सिर्फ अंधेरा होता है उस आंखों में। और सच्ची में वो आंखें ऐसा लग रहा होता है कि अगर हाथ डालो तो अंदर चला जाएगा। पता उसकी स्माइल कितनी प्यारी है। अभी उसकी होंठ ना इधर उधर से फट गई होती है, मतलब एकदम ऐसे लग रही होती है कि बहुत बड़ी होंठ है। उसके दांत भी बड़े हो गए होते हैं और उसके हाँ नाखून भी बहुत बड़ी हो गई होती है और उस लड़की के दांत में खून भी लगा रहता है। अब जाओसू को कुछ समझ में नहीं आता ये देख के, और वो तो डर के मारे कांप रहा होता है क्योंकि वो लड़की एक भूत लग रही होती है। जाओसू इतना डर गया होता है कि वो अभी चल भी नहीं पा रहा होता है। वो लड़की इसी बात का फ़ायदा उठा के जाओ को काटने वाली रहती है। तभी वैन आके जाओ को अपनी तरफ खींच लेता है और दूर कर लेता है और लड़की को एक तलवार मारता है जिससे लड़की आगे चली जाती है। वैन जाओ को कहता है, डूब गए ना उसकी आंखों में, और डूब लो, वो तुम्हें किस नहीं, वो तुम्हें खाना चाहती थी, वो तुम्हें अपने इलाके में लाई ताकि तुम भागो तो उसके साथ ही तुम्हारा पीछा कर सके और वो भी तुम्हें खा सके, ठीक है।
अब जाओ को कुछ समझ में नहीं आता और जाओ ऐसा ना कांप सा रहा होता है और वो मैं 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 मैं, मैं बकरी की तरह करा जा रहा होता है। अब वैन के हाथों में खून लग गया होता है। जब वो लड़की जाओ को किस करने वाली थी ना, तब वो लड़की जाओ को किस नहीं उसको खाना चाहती थी। तभी एंड वक्त पे वहाँ पे वैन आ गया था। वैन ने उसको दूर तो कर दिया था पर उस लड़की का नाखून वैन के हाथों में लग गया था और थोड़ा सा ही लगा था, तभी भी वैन के हाथों से इतना खून निकल रहा होता है।
अपने जाओ को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है। वैन जाओ से कहता है अब चले या फिर तुम इसका सच्ची में खाना बनना चाहते हो। जाओ हाँ में सर हिलाता है और वैन और जाओ वहाँ से भागने लग जाते हैं। लड़की बहुत तेज़ भागती है और उन दोनों के सामने आ जाती है। जाओ को तो समझ में ही नहीं आता कि कोई लड़की इतनी तेज़ कैसे भाग सकती है, मतलब कोई भी इतना तेज़ कैसे भाग सकता है। वैन जाओ को प्रोटेक्ट करने के लिए अपना हाथ जाओ के सामने कर देता है ताकि जाओ पे कोई हमला ना कर सके। वो लड़की एक अजीब सी क्रीपी सी स्माइल करती है और अचानक से एक भेड़िए में बदल जाती है। जाओ ये देख के और शौक हो जाता है और कहता है एक भेड़िए में बदल गई, पर कैसे? अब वो लड़की एक आवाज़ देती है, मतलब वो भेड़िया आवाज़ देता है, तभी वहाँ पे उस जैसे बहुत सारे इंसान आ जाते हैं और वो भी भेड़िए में कन्वर्ट होने लग जाते हैं। जाओ ये देख के बहुत कंफ्यूज रहता है कि ये सब हो क्या रहा है। अब तो जाओ को डर नहीं, पर वो बहुत कंफ्यूज था कि वो हो क्या रहा है। वैन मुस्कुराता है और कहता है हम्म,
लगता है तुम इस कबीले की रानी हो, है ना? वो भेड़िया कुछ नहीं कहता और अपना ना खुजली कर रहा होता है और कुछ नहीं कह रहा होता है। वैन कहता है हम्म, इग्नोर कर रही हो, ठीक है। अब जाओ हैरानी भरी नज़रों से वैन को देख रहा होता है और मन में ही कहता है ये एक इंसान प्लस भेड़िया से बात कर रहा है, पर कैसे?
फिर वैन अचानक से अपने कपड़े से एक पंखा निकालता है। जाओ बोलता है तुम्हें गर्मी लग रही है क्या, तुम्हें हवा हाँकना है क्या? वैन बोलता है नहीं तो।
तो ये पंखा क्यों निकाला है? वैन बोलता है देखते जाओ। फिर वैन वो पंखा फेंकता है तो वो पंखा सारे लोगों को चोट पहुंचा के वापस वैन के हाथों में आ जाता है और ये देख के जाओ एकदम हैरान और इम्प्रेस भी। जाओ मन में बोलता है ओ इसका असली हथियार एक पंखा है, हम्म, काफ़ी अच्छा हथियार है एक तरीके से, मैं भी रखूँगा अपने पास। फिर वैन जाओ को इशारा करता है भागने का और वो दोनों भागने लग जाते हैं, पर वो भेड़िया उनके पीछे पड़ जाते हैं। वैन और जाओ काफ़ी स्पीड में भाग रहे होते हैं, पर वो भेड़िया धीरे धीरे बढ़ते जा रहे होते हैं। अब एक भेड़िया अचानक से जाओ पे हमला करने वाला रहता है, तभी जाओ के पास एक पेड़ आके खड़ा हो जाता है, मतलब एक पेड़ की टहनी आ जाती है। उस पेड़ की टहनी से वो भेड़िया बहुत दूर गिर जाता है। जाओ उस पेड़ की टहनी को देखता है तो उस पेड़ की टहनी के पास एक पर्पल मतलब डार्क पर्पल कलर की लाइट घूम रही होती है।
फिर जाओ जब वैन के वैन की तरफ देखता है तो वैन के हाथों में भी वो पर्पल लाइट घूम रही होती है, मतलब वो टहनी को वैन कंट्रोल कर रहा होता है। जाओ मन में ही कहता है वैन पेड़ कंट्रोल कर सकता है। फिर वैन अचानक से जाओ के सामने आके खड़ा हो जाता है और अपने magic से ज़मीन से बहुत सारे वुड निकालता है, मतलब वो बहुत सारे पेड़ निकालने लग जाता है, जिस वजह से भेड़ियों को बैलेंस बिगड़ने लग जाता है। फिर वैन जाओ की तरफ वापस इशारा करता है और वो काफ़ी दूर चले जाते हैं। वो भागते भागते काफ़ी दूर चले जाते हैं जहाँ पे बहुत ही अंधेरा रहता है और वो सच्ची में भूत घाटी लग रहा होता है, ऐसा लग रहा होता है कि वहाँ पे बहुत सारे भूत हैं। जाओ वैन से कहता है हम यहाँ पे क्यों आए हैं, हमें अपने घर चलना चाहिए ना। वैन बोलता है अभी हम अपने घर नहीं जा सकते। जाओ बोलता है क्यों? वैन बोलता है मैंने अभी उससे अपनी शक्ति से उस जगह को बंद किया है ताकि बाकी यहाँ के लोग अपने भूत घाटी में ना जा सके और उन लोगों को कोई हार्म ना पहुँचे। जाओ थोड़ा घबराते हुए कहता है तो मतलब हम अपने घर कभी नहीं जा सकते ना? वैन कहता है ऐसी बात नहीं है, दो दिन बाद माँ वहाँ पे रिचुअल करेगी और उस रिचुअल के समय वहाँ से काफ़ी दूर चली जाती है, तब हम यहाँ से भागेंगे, मतलब हमें दो दिन यहाँ पे रहना पड़ेगा।
सारी बुरी शक्तियाँ
जाओ बोलता है पर दो दिन हम यहाँ पे सर्वाइव कैसे करेंगे, खाना पीना कैसे होगा और यहाँ पे तो सारे लोग हमें मारने के पीछे पड़े हैं। वैन बोलता है हो जाएगा, सब्र करो, पर अगर हम अभी गए तब वहाँ के लोगों के जान पे खतरा हो जाएगा और मैं ये नहीं कर सकता। और ये बात सुन के जाओ वैन को बहुत ही प्यार से देख रहा होता है। वैन भी ये नोटिस करता है कि जाओ इतने प्यार से देख रहा है, इसलिए वैन बोलता है क्या बात है, इतने प्यार से देख रहे हो, आज तक तो कभी नहीं देखा। जाओ अपनी नज़रें हटा लेता है और कहता है ऐसी बात नहीं है, पर जाओ मन में ही कहता है इसे वहाँ के लोगों की इतनी फ़िक्र है क्या, या फिर ये दिखावा कर रहा है। जाओ वैन से पूछता है पर ये लोग है कौन और ये जगह क्या है। वैन बोलता है असली भूत घाटी, तुम जो भूत घाटी को जानते हो ना वो सच है, पर वो भूत घाटी ये है, यहाँ के लोग इंसान को खाते हैं, हम लोग नहीं।
अब ये बात सुन के जाओ एकदम शांत हो जाता है। जाओ कुछ और बोलने वाला रहता है, तभी वहाँ पे उन भेड़ियों की कदमों की आहट आने लगती है और हूँ की आवाज़ आने लगती है, मतलब वो एक दूसरे को इशारा कर रहे होते हैं। ये देख के जाओ वैन को बोलता है कि एकदम शांत रहना। वैन कहता है ठीक है। वैन मन में कहता है जिसे मैं अभी तक प्रोटेक्ट कर रहा था वो मुझे प्रोटेक्ट करेगा, देखते हैं अब वो लोग वहाँ से धीरे धीरे जाने लगते हैं।
मेरे आंसू में कितनी शक्ति है।
तभी जाओ देखता है कि एक और सुंदर लड़की है जो वहाँ पे खड़ी हुई है, वो बहुत ही प्यारी लग रही होती है। अब अपना जाओ एक और लड़की को देखने लग जाता है और ये देख के अपने वैन को गुस्सा आ जाता है। वैन बोलता है कितना ठरकी है ये, किसी को भी देख के इम्प्रेस हो जाता है। जाओ धीरे से ही कहता है कितनी प्यारी है, उसकी तरह नहीं है। पर ये सब बातें वैन सुन रहा होता है। जाओ फिर वैन से कहता है कि हम इसकी मदद लें, ये मुझे उस लड़की की तरह नहीं लगती, ये हमारी मदद कर सकती है यहाँ पर रहने को।
वैन हाँ में सर हिलाता है, मतलब क्यों नहीं, ले लो मदद। फिर जाओ धीरे धीरे वहाँ पे जाने लगता है।
तभी वो लड़की अपना रूप चेंज करने लग जाती है और वो लड़की एक बहुत बड़े अजगर में बदल जाती है और ये देख के जैसे ही जाओ सीधा चल रहा होता है वैसे ही वो उल्टा चलने लग जाता है। वैन मुस्कुराता है और कहता है, बहुत अच्छी लड़की थी ना, ले लो मदद। जाओ फिर धीरे से ही पर गुस्से में कहता है, यहाँ किस इंसान नहीं है क्या, सारे लोग जानवर में बदल जाते हैं, मतलब चल क्या रहा है ये।
वैन फिर कहता है, ये भूत घाटी है, जंगल का आशीर्वाद है यहाँ पे, पर इन लोगों ने आशीर्वाद का उपयोग गलत किया, इसलिए ये लोग अभी यहाँ पे कैद हैं।
जाओ फिर कुछ नहीं कहता है। फिर वैन और जाओ जैसे तैसे करके एक सेफ जगह पे पहुंचते हैं। वहाँ पे एक गुफा रहता है जहाँ पे वो एक नाइट तो स्टे कर ही सकते हैं।
पास में पानी के लिए नदी भी था, इसलिए उनको नदी ढूंढने के लिए कहीं जाना नहीं था। वैन वहीं पे रुकने की बात करता है और जाओ भी उसके बात पे हाँ भर देता है। फिर वो दोनों गुफे के अंदर बैठे रहते हैं। तभी जाओ की नज़र वैन के हाथ पे पड़ती है जहाँ से अभी भी खून निकल रहा होता है, इसलिए जाओ अपना आधा कपड़ा फाड़ देता है और जाओ के हाथों में बांध देता है।
और
ये देख के वैन को बहुत ही अच्छा लगता है, पर जाओ कहता है, भागने में मुझे दिक्कत होती इसलिए मैंने अपना कपड़ा फाड़ा है, ये मत सोचना तुम्हारा खून रोकने के लिए, मैंने सोचा कि तुम्हारा खून भी रोक देता हूँ।
क्या है ना, अगर तुम यहाँ पे मर जाओगे ना तो मैं तुम्हें मार नहीं पाऊँगा, इसलिए वैन मुस्कुराता है और कुछ नहीं कहता है।
अब काफ़ी नाइट हो जाती है और वो दोनों वहीं पे रहते हैं। अब दोनों को सर्दी भी लग रहा होता है, पर वो कुछ नहीं कर सकते थे क्योंकि आग जला नहीं सकते थे। अगर उन्होंने आग जलाया तो वहाँ के लोग यहाँ पे आ सकते हैं, इसलिए वो आग नहीं जला रहे थे, जिस वजह से उनको सर्दी लग रहा था। और पास में नदी भी था, जिस वजह से ठंडी ठंडी हवा तो अंदर आ ही रही थी।
अब अपने जाओ को भूख भी लगने लग जाता है और जाओ के पेट से ना हल्की सी आवाज़ आती है। तो वैन कहता है, तुम्हें भूख लगी है क्या? जाओ कहता है, नहीं मुझे भूख नहीं लगी है। वैन फिर कुछ नहीं कहता है और वहाँ से उठ के जाने लगता है। जाओ कहता है, कहाँ जा रहे हो, पता है ना बाहर काफ़ी सारे लोग हैं। वैन कहता है, मुझे पता है पर मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और ये कहते ही वैन वहाँ से चला जाता है। जाओ रोकने की कोशिश करता है पर वैन नहीं रुकता है, तो जाओ भी वैन का पीछा करने का नहीं सोचता है और वहीं पे बैठ जाता है।
अब वैन को दिखाया जाता है जो भागते भागते उसके आसपास बहुत सारे पर्पल लाइट हो जाती है। फिर कहानी मतलब ये सीन यहीं पे ख़त्म होता है और कहानी सिर्फ अपने जाओ पे होती है। काफ़ी देर हो गई होती है और वैन नहीं आया होता है, तो जाओ को थोड़ी सी चिंता हो रही होती है वैन की। अब जाओ यही सोच रहा होता है कि वो वैन को ढूंढने जाए कि ना जाए। फिर हार मान के जाओ कहता है, ठीक है मैं वैन को ढूंढने जा रहा हूँ, क्योंकि अगर वो यहाँ पे मर गया तो मैं भी बाहर नहीं जा पाऊँगा, तो मुझे ढूंढना जाना पड़ेगा। और जाओ यही कह के जाने वाला रहता है, तभी वहाँ पे वैन आ जाता है। वैन के हाथों में कुछ खाने को था, मतलब मछली थी और थोड़े बहुत फल फ्रूट थे। पर अपना वैन बहुत ही थका हुआ लग रहा था, मतलब उसकी हालत बहुत ही पंचर लग रही थी। जाओ हाथ के खाने को देखता और कहता है, ये खाना लेने गया था, कितना थका हुआ लग रहा है ये, ये ठीक तो होगा ना।
वैन कहता है, तुम्हें मेरी चिंता हो रही थी, तुम मुझे ढूंढने बाहर जा रहे थे इतने सारे शैतानों के होते हुए भी। जाओ कहता है, ऐसी कोई बात नहीं है, क्या है ना तुम मर जाते तो वैसे ही मैं बाहर नहीं जा पाता, क्योंकि यहाँ के टाइम के बारे में तो मुझे पता ही नहीं चल रहा। देखो ना अभी तक कितनी नाइट हो रही है, एकदम काला काला अंधेरा, इस वजह से बस, नहीं तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुम मरो या फिर जियो। जाओ बहुत अटक रहा था, मतलब जाओ झूठ बोल रहा था। वैन फिर मुस्कुराता है और कहता है हम्म, कोई बात नहीं। फिर वैन धीरे धीरे आगे बढ़ रहा होता है, पर वैन का पाँव लड़खड़ा जाता है और वो गिरने वाला रहता है, तभी जाओ उसे पकड़ लेता है और बड़े ही चिंता में कहता है, वैन तुम ठीक तो हो ना, क्या हुआ है तुम्हें, तुम्हारा शरीर बहुत गर्म लग रहा है।
वैन ये देख के बहुत ही खुश रहता है कि जाओ उसकी फ़िक्र कर रहा होता है। वैन कहता है मैं ठीक हूँ, पर अपना वैन ठीक नहीं रहता है। वैन फिर वहाँ से उठ जाता है और कहता है ये लो कुछ खा लो। अब जाओ वैन को बहुत ही प्यार से देखने लग जाता है। जाओ फिर वैन बैठ जाते हैं, मतलब दोनों बैठ जाते हैं और वो फल खा रहे होते हैं। जाओ तो अभी भी वैन को ही देख रहा होता है।
वैन कहता है ऐसे क्या देख रहे हो? जाओ बोलता है वो मैं ये देख रहा हूँ कि तुम कितने बड़े पागल हो, तुम्हें पता है हम आग नहीं जला सकते, फिर भी तुम फिश लेके आए हो, इसे पकाएंगे कैसे और कच्चा खा नहीं सकते, तुम्हें नहीं पता? वैन मुस्कुराता है और कहता है माफ़ कीजिएगा। जाओ कहता है कोई बात नहीं। फिर जाओ आखिरकार पूछ ही लेता है तुम इतने थके हुए क्यों लग रहे हो, क्या किसी ने तुम पे हमला किया क्या? वैन बोलता है नहीं मुझ पे किसी ने हमला नहीं किया है। फिर जाओ बोलता है तो इतने थके हुए क्यों हो तुम?
वैन कहता है ऐसी कोई बात नहीं है, बस मैं बाहर गया था तो मैं थोड़ा सा थक गया हूँ। पर वैन मन में कहता है मैं वो शक्ति जब भी यूज़ करता हूँ तो मैं थोड़ा सा थक जाता हूँ, और कोई बात नहीं है मेरे आरज़ू, तुम इतना टेंशन मत लो। जाओ अपने मन में कहता है कोई तो बात है जो वैन मेरे से छुपा रहा है, वो बताना नहीं चाहता।
अब थोड़ी देर बाद ना अपना वैन सो जाता है और जाओ अभी भी वैन को देख ही रहा होता है। जाओ मन में कहता है पहली बार इसको देख रहा हूँ मैं सोते हुए ऐसे। अब हमें अपने भूत घाटी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे वैन की माँ बहुत ही टेंशन थी उन दोनों को लेके, वो हर जगह ढूंढ लिए होते हैं, नहीं रहे होते हैं। तो वैन की माँ को पता चल जाता है कि वो लोग भूत गए हैं। अब वैन की माँ बहुत ही टेंशन में रहती है और ना गुशान और अपनी बिच्छू की माँ उन्हें शांत करवा रही होती है, पर वैन शांत ही नहीं हो पाती, मतलब वैन की माँ शांत ही नहीं हो पाती। वैन की माँ रोते रोते ही कहती है पता नहीं कैसे होंगे वो दोनों, ठीक होंगे कि नहीं होंगे।
बिच्छू की माँ कहती है आप विश्वास कीजिए वो ठीक ही होंगे, वैन है ना वहाँ पे, वैन इतना कमज़ोर नहीं है ना।
वहाँ पे अपना काउ वेनिंग भी खड़ा रहता है और वो भी अब जाओ के लिए बहुत टेंशन में हो गया होता है। काउ वेनिंग बहुत ही रिक्वेस्ट करता है उस भूत घाटी के जंगल के अंदर जाने के लिए, पर कोई उसे जाने ही नहीं देता। काउ वेनिंग फिर रिक्वेस्ट करता है तो उसकी माँ कहती नहीं जा सकते तुम, अब कल जब रिचुअल होगा तभी हम अपने बेटे को देख पाएंगे।
वैन की माँ का रोना बंद ही नहीं हो रहा होता है और ये देख के काउ वेनिंग को भी थोड़ा सा अजीब लगता है। अब भूत घाटी पे वापस सीन शिफ्ट होता है जहाँ पे काफ़ी टाइम हो गया होता है, पर वहाँ पे अभी भी सुबह नहीं हुई होती है, अभी भी वहाँ पे नाइट ही चल रही होती है।
Zhou Zishu हल्का सा बाहर जाके देखता है कि सुबह हो ही नहीं रही होती है, तो Zhou Zishu को टाइम का पता ही नहीं चल रहा होता है।
Zhou Zishu मन में कहता है जहाँ पे हम गए थे
वहाँ पे तो सुबह हो रही थी पर यहाँ पे नाइट हो रही है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। मैं वापस वहाँ पे जाऊँ तो क्या मुझे पता चल जाएगा कि अभी सुबह हो रही है या फिर नाइट? पर वहाँ पे बहुत खतरा भी तो है। पर जाओ फिर कहता है वैन भी तो आया है तो मैं भी आ सकता हूँ। और ये कहते ही जाओ फिर देखने चला जाता है कि अभी सुबह हो रही है या फिर नाइट। अपना वैन अभी भी सो रहा होता है। जाओ काफ़ी आगे पहुँच गया होता है, तभी जाओ को एक रोने की आवाज़ आती है जो बहुत बूढ़ी आवाज़ होती है और जो कह रही होती है मुझे भूख लगा है, मुझे कुछ खाने को दे दो। उसकी आवाज़ भी ढंग से नहीं निकल पा रही होती है। जाओ उस आवाज़ का पीछा करता है तो देखता है कि एक गड्ढे के अंदर एक बहुत ही बूढ़ी औरत ऐसे ना लेटी हुई है जो खाने के लिए तड़प रही है। वो बूढ़ी औरत जाओ को देखती है तो कहती है बेटा कुछ खाने को दे दो, बहुत भूख लगा है मुझे। अब जाओ को समझ में नहीं आ रहा होता है कि उस बूढ़ी औरत की वो मदद करे कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे जितने भी लोग हैं सब अपना भेस बदल लेते हैं, वो अलग-अलग जानवरों में बदल जाते हैं। जाओ फिर उस बूढ़ी औरत को देखता है तो उसे दया आ जाती है, तो वो फिर अपने जेब से एक फल निकालता है तो जो वैन ने उसके लिए लाया था और वो उस बूढ़ी औरत को दे देता है। वो बूढ़ी औरत उस फल को ले लेती है पर वो खुश नहीं लगती है। वो बूढ़ी औरत उस फल को फेंकती है और कहती है ये खाने को दे रहे हो तुम मुझे, अगर ये खाना होता तो मैं कब का खा लेती। जाओ फिर कहता है तो आपको क्या चाहिए दादी अम्मा? वो दादी बोलती है मुझे ना इंसान खाना है। और ये कहते ही बहुत क्रीपी तरीके से हंसने लग जाती है। और वो जो औरत अभी बहुत बूढ़ी लग रही होती है वो काफ़ी बड़ी हो जाती है और एक दानव जैसी लग रही होती है। जाओ ये देख के हैरान रहता है और कहता है मुझे इसकी मदद करनी ही नहीं चाहिए थी, मैं फिर से फंस गया। और जाओ फिर वहाँ से भागने की कोशिश करता है पर वो औरत काफ़ी बड़ी हो गई होती है, इसलिए वो जाओ को ना बैठे बैठे ही पकड़ सकती थी। जाओ भाग रहा होता है पर वो बूढ़ी औरत अपना हाथ आगे करती है और जाओ को पकड़ने ही वाली रहती है, तभी वैन वहाँ पे आ जाता है और वैन के हाथों में वो बूढ़ी औरत आ जाती है, मतलब बूढ़ी औरत वैन को पकड़ लेती है। और वो बूढ़ी औरत वैन को देख के खुश हो जाती है और कहती है दो दो खाना, आज तो मेरा पेट बहुत अच्छे से भरेगा। ये देख के जाओ एकदम हैरान रहता है कि वैन ने जाओ को फिर से बचा। वैन से कहता है तुम्हें बीच में आने की क्या ज़रूरत थी। वैन कह रहा होता है कि जाओ यहाँ से भागो, मैं इसे संभाल लूँगा। पर जाओ भागने के लिए तैयार नहीं रहता है और वो अपना तलवार निकाल लेता है और उस बूढ़ी औरत पे हमला करने वाला रहता है। पर वो बूढ़ी काफ़ी शक्तिशाली रहती है, वो अपना एक हाथ ही मारती है और ज़मीन हिलने लग जाता है, जिस वजह से जाओ का बैलेंस बिगड़ जाता है।
अब
वो पागलों की तरह वो बूढ़ी हंस रही होती है और कह रही होती आज तो दो दो खाना मिलेगा, आज तो मैं बहुत खुश हूँ। वो औरत भले ही दानव जैसी हो गई होती है पर उसकी आवाज़ अभी भी वैसी ही रहती है। अब अपना वैन उसके हाथों से छूटने की कोशिश करता है पर वो छूट नहीं पाता है और जाओ भी बहुत कोशिश करता है उसको हराने की पर वो उसके पास ही नहीं जा पा रहा होता है।
वैन
अभी भी जाओ से कह रहा होता है कि तुम जाओ मैं इसे संभाल लूँगा, पर जाओ मानने के लिए तैयार ही नहीं रहता है। फिर जाओ उस बूढ़ी के पास जाता है, तभी वो बूढ़ी फिर से अपना हाथ ऐसे ना ज़मीन पे मारती है तभी वैन मतलब अपना जाओ थोड़ा सा उछल के उसके हाथ पे बैठ खड़ा हो जाता है और उसके हाथ पे ही चल के उसके गर्दन के पास चला जाता है अपना तलवार लेके।
वो बूढ़ी
जाओ को देख के बोलती है, काफ़ी हिम्मत वाले हो तुम, पर मेरे सामने ये नहीं चलेगा।
वो बूढ़ी
थोड़ा सा अपना शरीर हिलाती है तो जाओ का बैलेंस फिर से बिगड़ने वाला रहता है और वो गिरने वाला ही रहता है। तभी जाओ अपना तलवार उस बूढ़ी के शरीर पे ना एकदम अंदर तक मार देता है, जिस वजह से उसकी तलवार उस बूढ़ी के शरीर पे ही अटक जाती है। उस बूढ़ी को दर्द होने लगता है और वो चिल्लाने लगती है। अब जाओ अपना गुस्से में बोलता है, ऐसे ही चिल्लाते होंगे जिनको तुमने खाया होगा।
और अभी अपना जाओ बहुत ही गुस्से में रहता है और अपने तलवार पे ही उछल के उस औरत के पास चला जाता है। उसके हाथ में तलवार नहीं रहता, फिर भी वो उसके बहुत करीब जा रहा होता है। वो बूढ़ी कहती है, पागल हो तुम जो बिना तलवार के मेरे पास आ रहे हो। पर जाओ जैसे तैसे करके उस बूढ़ी की आँख के पास पहुँच जाता है और एक तेज लात मारता है आँख पे, जिस वजह से उस बूढ़ी की एक आँख खुल खुल ही नहीं पाती है और वो ज़मीन पे गिर जाती है, जिस वजह से ऐसा लगता है कि अर्थक्वेक आ गया है, बहुत तेज़ ज़मीन हिलती है। अब वैन भी उसके हाथों से छूट जाता है और फिर वैन और जाओ वहाँ से भागने की तैयारी करते हैं और वो भाग भी रहे होते हैं। तभी वो बूढ़ी वापस से छोटी हो जाती है और उसके पीछे चलने लग जाती है। अब वो बूढ़ी काफ़ी छोटी हो जाती है और बहुत ऐसा लग ही नहीं रहा होता है कि उसके शरीर में कोई मांस है, ऐसा लग रहा होता है कि सिर्फ हड्डी है और वो बस एक ही लाइन बोल रही होती है कि मैं अपना खाना नहीं छोड़ सकती, बहुत दिनों बाद मुझे स्वादिष्ट खाना मिल रहा है, मैं ये नहीं छोड़ सकती। अब वैन और जाओ भाग रहे होते हैं, पर वैन जाओ से कहता है, क्यों ना तुम इसका खाना बन जाओ क्योंकि तुम बहुत स्वादिष्ट जो हो। देखा नहीं, वो लड़की भी तुम्हें खाना चाहती है और अब ये बूढ़ी भी मतलब फ़ैन है। जाओ बोलता है, शांत करो, ऐसे तो तुम्हें इसके पास जाना चाहिए क्योंकि तुम्हारी भूत घाटी की सारी लड़कियां तुम्हें बहुत खूबसूरत कहती है ना, तो चले जाओ इसका खाना बन जाओ। वैन कहता है, सच्ची में? जाओ कहता है, हाँ। फिर वैन ना उस बूढ़े के पास जाने लगता है और जाओ बोलता है, पागल हो क्या, और वैन का हाथ पकड़ता है और उसको लेके भागने लग जाता है। और ये देख वैन मुस्कुराने लग जाता है और जाओ का हाथ और टाइटली पकड़ भागने लग जाता है साथ में।
अब वो दोनों काफ़ी दूर तक भाग गए होते हैं और उनको लगता है कि वो बूढ़ी उनका पीछा नहीं कर रही होती है। वो चैन के साथ जैसे ही लेते हैं वैसे ही जाओ के पीछे वो बूढ़ी हमला करने वाली रहती है। तभी वैन जाओ को अपने बहुत करीब खींच लेता है। तभी वहाँ साइड से एक और बूढ़ी पे दोनों पे हमला कर रही होती है, पर इस समय जाओ वैन और खुद को थोड़ा पीछे कर लेता है। अब उस जैसी बूढ़ी औरत तीन आ जाती है और वहाँ पे अचानक से एक बहुत खूबसूरत लड़की आती है जिसने बहुत ही शॉर्ट ड्रेस पहने हुए थे। मतलब उसने पहने तो फुल ड्रेस ही थे, पर उसके ना लेग पे कट था, जिस वजह से उसके पाँव पूरे दिख रहे होते हैं और उसने नीचे कोई स्लैक्स व्लैक्स नहीं पहना होता है, जिस वजह से उसकी स्किन बहुत शो हो रही होती है। उसकी ड्रेस कलर की थी और वो एक दुल्हन जैसी ड्रेस थी, पर वो बहुत ही ओपन थी, मतलब वो स्किन बहुत ही ज़्यादा शो कर रही होती है।
रेड
अब ये देख के जाओ उस लड़की को देखने ही लग जाता है और वैन फिर जाओ का आँख बंद करता है और उस भूत से कहता है, मतलब उस लड़की से कहता है, शर्म नहीं आती है ऐसा ड्रेस पहनते हुए, क्या संस्कार नहीं है तुम्हारे पास? और ये मेरा पार्टनर है, इसके सामने ड्रेस पहन के आने की हिम्मत कैसे हुई?
अब वो लड़की बोलती है, इसके सामने तो मैं अपना पूरा ड्रेस खोल भी दूँ, ये इतना सुंदर जो है।
अब ये सुन के वैन को गुस्सा आता है और कहता है, कितनी बदतमीज़ हो तुम, आखिर तुम हो कौन?
वो लड़की बोलती है, यहाँ की विच। वो लड़की एक विच रहती है जो काला जादू में एक्सपर्ट रहती है।
जाओ वैन की हाथ अपने आंखों से हटाता है और कहता है, क्या कर रहे हो तुम? वैन कहता है, तुम ना जिस भी लड़की को देख रहे हो ना उस पर फिदा हो जा रहे हो, ऐसा ना हो तुम इस पे भी हो जाओ, फिर तुम बोलोगे कि मुझे इसके यहाँ तो ये मरना है और तुम्हें यहाँ पे छोड़ के मुझे जाना पड़ेगा अपने भूत घाटी।
अब वो विच मुस्कुराती है और कहती है, किसी को तो मेरी खूबसूरती की कदर है। और वो विच
अपने जाओ के पास बहुत करीब जाने लग जाती है और उसके अपने हाथों से ना उसके शरीर पे ऐसे फेरने लग जाती है अपना हाथ।
वो विच कहती है, तुम मेरे साथ यहाँ पे नहीं रहना चाहोगे सुंदर लड़के? अभी वैन बहुत टेंशन में रहता है। वैन मन में कहता है, अगर इसने मजाक में भी हाँ कह दिया ना तो इसको यहीं पे रोकना पड़ेगा, ये विच का शराब इस पे लग जाएगा। वैन कुछ कहता है उससे पहले जाओ कहता है, नहीं बसूरत लड़की, मुझे यहाँ पे नहीं रहना है और तुम मेरे से दूर हो। और ये कहता ही उस विच को दूर कर देता है। और ये बात सुन के विच तो पहले गुस्सा होती है और फिर हंसने लग जाती है और कहती है, ठीक है तुम्हें नहीं रहना है तो मैं कर क्या सकती हूँ, पर क्या है ना तुम्हें मेरे चेलों का खाना बनना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत समय से भूखे जो हैं।
अब वहाँ पे वो चार बुढ़िया ही रहती हैं। तब जाओ एकदम कॉन्फिडेंट होके कहता है, इन चार बुढ़ियों को तो मैं यूं ही मार दूं।
वो विच मुस्कुराती है और कहती है, तुम्हें ये लगता है? जाओ कहता है हाँ। विच कहती है तो ठीक है। विच अपने हाथ से कुछ magic करती है जहाँ से मतलब है ना पाँच छः भेड़िए निकल आते हैं, उन चार बूढ़ी औरत और पाँच छः भेड़िए साथ में। और ये देख के जाओ थोड़ा सा घबरा जाता है। वैन कहता है, टेंशन मत लो, मैं हूँ यहाँ पे।
हाँ।
यही लाइन में तुम्हें बोलने वाला था, टेंशन मत लो, मैं हूँ यहाँ पे। फिर जाओ अपनी तलवार निकालने की कोशिश करता है, फिर उसे याद आता है कि वो तलवार तो वहीं पे छोड़ के आ गया है। तो वैन फिर अपना तलवार जाओ को दे देता है और अपने हाथ में अपना पंखा ले लेता है और कहता है, अब लड़ने का वक्त आ गया है। जाओ फिर हाँ में सर हिलाता है और वो दोनों उनसे लड़ने लग जाते हैं और वो काफ़ी ब्यूटीफुल तरीके से लड़ने लग जाते हैं। वो विच थोड़ा दूर जाती है और एक ऐसे ना एक स्टोन पे बैठ जाती है और एक दास आता है, मतलब वही बूढ़ी औरत रहती है जो उस विच के पाँव दबाने लग जाती है।
अब अपना वैन और जाओ लड़ रहे होते हैं और विच उनको देख के मुस्कुरा रही होती है। विच कहती है, काफ़ी सालों बाद यहाँ पे इतने खूबसूरत नौजवान आए हैं, वो पंखा वाला तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, उसके चेहरे पे साफ साफ निडरता झलक रही है। और वो तलवार वाला निडर तो है पर थोड़ा बहुत डरता भी है। और अभी के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। अगर आपको ये पार्ट अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। इस कहानी के बारे में और जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ये एफ एफ जब भी आए तो सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास आए। और वेंजू फैन के पास शेयर कर दीजिएगा। और हाँ गाइस, एक कमेंट भी प्लीज़ कीजिएगा क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करता है। तभी के लिए bye bye, see you and take care.